राजस्थान में बढ़ती कोरोना पॉजिटिव मरीजों की संख्या। आपको बता दें कि राजस्थान में कोरोना से करीब चार हजार लोग संक्रमित हो गए हैं। राजस्थान में कोरोना पॉजिटिव की संख्या बढ़कर तीन हजार नौ सौ चालीस हो गई है। राजस्थान में दो बजे तक एक सौ छब्बीस कोरोना पॉजिटिव सामने आ गए। Udaipur जिले से छियालीस, Jaipur में सत्रह, Ajmer और Alwar में ग्यारह ग्यारह, Badmer में दो, Bharatpur में एक, चित्तौड़गढ़ में पांच, दौसा में दो कोरोना पॉजिटिव, डूंगरपुर में एक, जैसलमेर में भी एक, जालौर में पांच, जोधपुर में दो, इसके साथ करौली में दो, Kota में तीन, नागौर में दो संक्रमित, पाली से पांच, राजसमंद में चार, सिरोही से चार, टोंक में दो नए कोरोना पॉजिटिव आए और Ajmer और Jaipur में एक एक कोरोना पॉजिटिव की मौत भी आज हो गई है।
राजस्थान में कोरोना की स्थिति है उसमें तो हमारी मृत्यु दर दो पॉइंट आठ तीन परसेंट है, जबकि नेशनल एवरेज तीन पॉइंट तीन परसेंट है। और मरीजों के ठीक होने का जो प्रतिशत है वो हमारा अट्ठावन परसेंट है रिकवरी, जबकि राष्ट्रीय औसत लगभग आधा है, उनतीस पॉइंट नौ है। और हमारे जो पॉजिटिव केस होने की दर है वो भी दो पॉइंट तीन तीन पांच परसेंट है और राष्ट्रीय औसत है तीन पॉइंट बानवे परसेंट, लगभग चार। तो प्रदेश में दुगना होने का जो औसत है मरीजों का, वो राष्ट्रीय औसत बारह दिन है, हमारे यहाँ अट्ठारह दिन में दुगने हो रहे हैं। तो राजस्थान में कुल मिला के कोरोना के संक्रमण की स्थिति है, अब तक एक सौ आठ लोगों की मृत्यु हुई है और रिकवरी का परसेंटेज मैंने आपको बताया है अट्ठावन परसेंट से ज्यादा रिकवरी है। तो ये जो मोर्टेलिटी रेट है ये भी नेशनल एवरेज से बहुत कम है। और प्लाज्मा थेरेपी हमने शुरू की है Jaipur और जोधपुर में, उसके बाद तो ये मोर्टेलिटी रेट में भी कमी है।